कि सुनाई दे रहा है कि वांबी टूसी थ्री भी फॉर सी फाइव डी शिक्स्टी सेवन भी एहीट है फुरा सा डाउट हूंगा एक या दोई डाउट हूंगा रे अभी हाँ किसी का है किसे ने कुछ बेज आ है किसे ने कुछ बेज आ है हाँ बूल कोई कुछ बेज रहा है मैं 10 सेगंड रहा हूं धिरे धिरे एक्सली धे धिरे मैं क्लास के पहले doubt clear करना थोड़ा कम करूँगा और class के बाद जादा करूँगा ठीक है? मुझे problem नहीं है अगर तुम लोग अभी doubt नहीं पूछोगे तो क्योंकि course को भी खतम करना है समझ में आ रहा है class के बीच में doubt clear करने से क्या होता है कि तुम्हारा time कम हो जाता है समझाने वाला और सारे 8 बजे के बाद जब हम doubt clear करते हैं तो problem नहीं है किसे नहीं पूछा ठीक किया ठीक है तो मुझे पंगा नहीं है मैं आगे चल रहा हूँ है तो हम लोग fix कर लेते हैं कि normally क्या को बोलते हैं Monday को सारे 8 बजे के बाद जितना भी तुम्हें डाउट कूछना है डाउट पूछ सकते हैं तो मैंने कहा था कि आज मैं कुछ additional sums करवाँगा additional problems in trigonometric equation अगर तुम लोग ने NCRT का सम्स देखा होगा तो मेरे खाले में उसमें कुछ है नहीं NCRT level में यह बड़ा आसान topic है entrance level में 100% अभी हम किसी हालत में नहीं जा पाएंगे क्योंकि हमारे पास उतना चीजे नहीं है solve करने वाला अभी तक हम लोग ने उतने tricks को नहीं सीखे हैं तो इसलिए अननससरी वहाँ पे जा कि demoralize होने का जूरत नहीं है पहले टिंगर में compound angle के sums को जादा करो आज मैंने एक question bank भे जाया है उसमें typical type के sums में है जादे एक बार वो try करके देखो DPP जैसे try करते रहोगे तो धिरे-धिरे देखते जाओगे कि ठीक है कि तुम चीजों को समझ रहे हो कर पा रहे हो तो चलो शुरू करता हूँ problem सपोज तुम्हारे पस कभी-कभी APGP का use हो सकता है कि if 1 by 6 sin theta cos theta 10 theta r in GP find number of solutions in 0 to 5 pi solution मैंने last class में कहा था कि number of solutions कैसे निकालते हैं हम वो चीज में आज ज़रा दिहान देंगे तो question क्या कह रहा है question क्या रहा है if 1 by 6 sin theta cos theta 10 theta GP में तो याद है ABC GP में है तो में पस एक condition मनदा था B square equal to क्या AC उस logic से यहां पर क्या कह रहा है 1 by 6 sin theta cos theta और 10 theta GP में है तो तुम्हारे पास क्या logic बनेगा तुम्हारे पास बनेगा cos square theta is equal to 1 by 6 sin theta multiplied by 10 theta you will get 6 cos square theta is equal to sin theta into sin theta divided by cos theta तो this implies cross multiply करो कि 6 cos cube theta is equal to sin square theta तो 6 cos cube theta sin square theta को 1 minus cos square theta अब क्या करोगे कोई बोलेगा क्या करूंगा क्या करूंगा बोलो cos theta को t ले लेता हूं मतलब सोचने में असान ही होता है समझ में आया वन माइनस टी स्क्वाइर तो क्या आया 60 क्यूब प्लस टी स्क्वाइर माइनस वन इकल टू जूरो क्यूभी के क्वेशन है कोई बोलेगा कैसे सॉल करते थे इंस्पेक्शन अब यहां पर इंस्पेक्शन में तुम 123 डालते जाओ तो यह तो बड़ा होते जाएगा जरा ध्यान से देखो ठीक है तो यह थोरा सा टिपिकल टाइप में आ जाता है फिर हां तो अब हम लोग क्या ना कि क्योंकि 6 कुछ ऐसा करते हैं 6 की क्यूब को मतलब क्या था कि 6 का डिविजिबिल क्या था 2 और 3 तो 2 और 3 को कि इसे दिवाइद करता था और क्योंकि 1 एक इंटीजर है तो हम ती का रेसी प्रॉक्टर में रूट देखेंगे तुम्हें ऐसे ही सोचना होगा ठीक है कि मैंने जैसे मैंने तुम लोग को याद है मैंने कहा था कि अगर मैं कभी तो 6 होने के कारण T is equal to 2 और T is equal to 3 डालके देखते थे यहां पर मैं देख रहा हूँ 6T के साथ है तो अगर तुम T is equal to 1 by 2 डालोगी तो देखो क्या होगा 6 into और सेकेंड यह बात है कि फुरा लॉजिक भी लगेगा कि कॉस्टिटा का स्टेंडर्ड वेल्यू एक 1 by 2 है तो 1 by 2 डालके देखो ना क्या हो रहा है कोस्टिटा का स्टेंडर्ड वेल्यू है 1 by 2 6 into 1 by 8 plus 1 by 4 minus 1 यह इंस्पेक्शन है इसमें कुछ ज्यादा नहीं है तो 6 यह हो जाएगा तुमारे पास 3 by 4 plus 1 by 4 minus 1 is equal to 0 मतलब 0 is equal to 0 तब ऐसे होने से क्या करोगे ऐसे होने से हम 6TQ plus T square minus 1 को divide कर देंगे अगर तुमें T is equal to 1 मिला तो 2 से multiply करोगे तो twice T minus 1 0 मिला तो इससे divide करोगे किससे divide करोगे twice T minus 1 से तो जब तुम 3 T से multiply 3 T square से multiply करोगे तो यह तुमें देगा 6 T cube minus 3 T square तो यह minus हो जाएगा यह plus हो जाएगा यह cancel हो जाएगा 4 T square minus 1 plus twice T से multiply कर जेता हूं 4t square minus twice t minus plus तो twice t minus 1 plus 1 से multiply कर देता हूँ तो क्या फाइदा हुआ तब हम अगर division algorithm लगाएंगे तो ये मेरे पास आएगा twice t minus 1 multiplied by 3t square plus twice t plus 1 equal to 0 तो hence तुमारे पास दो root मिलेगा या तो twice t minus 1 का value 0 या तो 3t square plus twice t plus 1 का value 0 धियान से देखो इसका discriminant negative हो रहा है तो इसमें कोई real root नहीं मिला तो तुमें एक ही value मिला t is equal to half तो ये quadratic equation का theory है नॉर्मली 6 होने से जैसे करते थे जैसे 6t cube है तो 1 और 3 डालते है 8t cube होता तो 1 by 2, 1 by 4, 1 by 8 डालके देखता तो ये सब tricks है जो तुमें याद रखना पड़ेगा t का value cos theta था तो hence क्या मिला cos theta is equal to 1 by 2 क्या रहा है theta का value 0 से लेके 5 pi तक है कितने roots होंगे तो अब मुझे बोलोगे cos theta half कौन-कौन से quadrant में होगा मैं इसका जगो general value नहीं लिख रहा हो रहे मैं वो कामेरा last class में हो गया था यहाँ पे मैं कुछ हलग बोल रहा हूँ cos theta half मुझे value नहीं चाहिए कौन-कौन से quadrant में चाहिए मुझे बस यह बोलो कौन-कौन से quadrant में होगा first में एक बार cos theta half होगा और कहां पे होगा fourth में होगा तो अब देखो क्या होगा मैं 0 से सुरू करूँगा 0 से सुरू करूँगा तो यह आ गया 2 pi फिर 2 pi से सुरू करूँगा तो यह आ गया 4 pi फिर 4 pi से सुरू करूँगा यह आ गया कौने बार cos theta half आया कोई बोले गा किकने बार आया 1 2 3 समझ रहा है नहीं यह वैल्यू सुकता हूँ तुम लखते मेह लिए कि भाए सुर्ओ ल्यक्तिते हैज़ु इसा थूरिन है कि a का वैल्यू होगा πाई भाई थ्री अब बी का वैल्यू एक रिपीट के बाद आ रहा है तो यह two pi plus pi by three होगा c का वैल्यू 4 pi के साथ आ रहा है तो यह 4 pi plus pi by 3 होगा मगर मुझे वो नहीं चाहिए मुझे तो चाहिए कितने बार यह value ले रहा है तो मुझे 5 roots मिला तो तुम मुलों कि sir अगर बहुत बड़ा interval होता तो क्या करते suppose interval होता आपका 0 से लेके 50 pi तक नहीं तब मैं यह काम नहीं करता तब मैं यह देखता ध्यान से सुनो कि 0 से 2 pi तक 2 root है तो अगर 0 से लेके unitary method 0 से 2 pi तक तुमें 2 root मिलेगा तो 0 से लेके 50 pi तक कितना root मिलेगा इसमें कितने 2 pi cycles होंगे बोलो 2 pi cycles कितना होंगे 25 समझ में 50 होंगे कारण 25 2 pi cycles मिलेंगे तो और हर एक cycle में कितना root है तो 2 pi cycles 2 roots तो टोटल कितने roots हो जाएंगे 25 इन्टो 25 तो तुम बोलो कि सार आप डारेक्ली कर सकते तो 2 के लिए 2 है तो 50 के लिए 50 हाँ वैसे भी सोच सकते वो तुमारा काम है ठीक है वैसा सोचना तो वैसा भी सोच सकते हैं अगर फिर कभी कभी problem हो सकते है cycle के time में सोचना जादा better होता है ठीक है किसी को लिखना है तो लिख लो उपर वाला फिर आगे चलते हैं तो आज थोरा सा हाँ तो मैं फिर से कह रहा हूं कि मतलब मैं क्या कर रहा हूं कि trigonometric equation का intense level का अभी अभी recent उसमें नहीं आऊँगा हाँ पहले बहुत कुछ खतम कराना होगा जैसे तुमने देखा GP लग गया यहां पर sequensries खतम हो जाए at least sequensries और quadratic खतम होना परेगा उसके बाद ही मैं करवा पाऊँगा तो मर क्योंकि मैं कभी-कभी इस टाइब के sums को दे सकता हूं कि इस टाइब के equation को मैं compound angle में ही मानता हूं ऐसा नहीं है कि इसमें trigonometric equation को को बहुत ऐसा theory लग रहा है जिसमें हम लोगों को बहुत ज्यादा मुस्किल हो तो चलो फिर लिखने के लिए मैं तुम लोगों को तीन मिनिट का time देता हूं खुब महनत करोगे खुब doubt पूछोगे ठीक है हाफ क्यों लिए इस सीच को ज़रा समझो 60 होने के कारण यह अगर यह 20 होता तो कि वन बार टू मतलब नॉर्मली क्या ओधा कॉंस्टेंट में यह थो इंटेग्रेल लेते है और नं कॉंस्टेंट में अधी होता है तूंस्कारेशिप्रा कर लेकर कर ले ले पिए किसी के स्कूल में कोई एग्जाम हो आभी ता नहीं सर नहीं सब्सक्राइब करना होगा मैं यहाँ क्यूंकि मैं डाउट किलिए करवाना हुँ तुम्लोग का मैं बार बार रइडि हूँ उद् नाइड हो visual style वार तक बैथने के लिए कि लिए मन्लोग रड़ी हो तो अर मुझे और को वे प्रद्लिम नहीं है तुब ले डाउट मुछ्तिये blendे लोग को ऊच्टे मेर और तुम लोग individual time मि मांग सकते हो doubt के लिए मुझसे individual time मि मांग सकते हो किसी दिन अगर ready हो तो हां कि नहीं ठीक है एक individual time दे दीजा और doubt के लिए वो मैं किसी दिन बोल दूगा कि आज अब मैं दे दूगा मतलब मेरा है कि तुम्हें sums करना है उसके बाद doubt झाल झाल कि पर चालो उसरा चालो यह चीज समझ में आ रहे हाथ उठाओ तो यह चीजी यह वह उपर मैं इस साइड में इंट्रेस्टेट नहीं हूँ मैं इसमें इंट्रेस्टेट उँ यह समझ माया कैसे करोगे ठीक है अगर समझ में आए तो मुझे बोलो तो माइनस 50 पाइ से 50 पाइ तक कितना होगा बोलो माइनस 50 पाइ से 50 पाइ तक 100 अरा है समझ में क्यों क्यों क्योंकि माइनस 50 पाइ से लेके 50 पाइ तक जब हम लोग cycle कितना है, cycle कितना है, 100 pi का length है, तो 2 pi cycle कितना होगा, 2 pi cycle 50, और हर एक के लिए तब ठीक है, i into 2 कर दे रहे हो, तो ठीक है, लिखना है तो लिखना है, यह important चीज था, एक एक चीज, छोटा-छोटा चीज है, ठीक है, यहाँ पर मतलब हम unnecessary trigonometric equation में रखेंगे, बरे-बरी चीजों को रखेंगे, छोटे-चीटों चीजों को हम यहाँ पर try करने का ख़तम करें, कोशिस करेंगे, आगे चलू, ठीक है, ठीक है, जब एक मिनित, ठीक है, तुम्हें देने का, और तुम भी कोशिस करोगे, कि DP पर से कुछ सम मैं हर दिन करूँगा, चलू, आगे चलते हैं, solve, 3 cos cos theta, मैं सब सम को solve नहीं कराऊंगा, अब हाँ, sin theta cos theta, कहीं-कहीं पर बस trick तुम लोग को दूँगा, ठीक है, 10 theta equal to 0, इसे solve करना है, तो आप देखो, मैं क्या करूँगा, यह standard trick है, यह सब होने से कैसे किया जाता है, पहले देख लो, क्या cos theta is equal to 0, इसे satisfy कर रहा है, तुम बोलो, कि सर क्यों, specifically आपने यह क्यों देखा, बताऊंगा मैं, cos theta अगर 0 डालोगो, तो देखोगे कि left hand side is not, left hand side का value minus 3 आजा रहा है, क्योंकि cos theta अगर 0 होगा, तो sin theta का value plus minus 1 में कुछ होगा, होना ही पड़ेगा, cos theta जहां पे 0 होता है, left hand side minus 3 आगा, right hand side 0 है, तो possible नहीं है, सर आपने यह क्यों किया, बताता हूँ, यह इसलिए क्या हूँ, क्योंकि यह एक special trick कैसे solve करने का, ऐसे में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग 10 में quadratic बना देते हैं, quadratic in 10, quadratic in 10 theta, यह algorithm है, तो जब तुम 10 theta में quadratic बनाओगे, तो t minus twice root 3 10 theta, minus 3 10 square theta is equal to 0, अब क्या करोगे, तुम बोलोगे, 10 theta को t ले लेना, quadratic बन जाएगा, solve कर लेना, 0 नहीं होने से भी चलता है, मतलब मेरा कहना है कि, कई बार हम लोग, a cos square theta, मैं ऐसा लिखना हूँ, ठीक है, function अगर कभी ऐसा दिखे तुमें, जिसमें तुमें cos square theta दिखे, cos theta, sin theta दिखे, और sin square theta दिखे, is equal to कोई constant kc type से, तो हम क्या करते हैं, हम divide कर देते हैं, by cos square theta, ठीक है, यह इसका algorithm है, किसी को लिखना है तो लिख लो, फिर आगे चलेंगे, छोटा सा algorithm है, दो मिनेट का time दे रहा हूँ, अगर महनत कर रहे हो, सर आपका इस बार का जो आपने test दिया था, बहुत tough दिया था, दूंगा ही यार, धीरे-धीरे tough test ही दूंगा, धीरे-धीरे tough test ही दूंगा, DPP देना सुरू कर चुका हो ना आप मैं, तो test दिया, वही level तो attend करना है, ठीक है, पहली बार बुरा जाएगा, हो सकता है कि second exam और अच्छा जाए, उसके बाद third exam और अच्छा जाए, ठीक है, मेरा काम तुमारा दिल खुश करना थोई ना है, तुम मूवी देखने थोई ना है, कि मूवी देखके तुम्हें अच्छा लगे, मेहनत करने के लिए आए हो, तो sums करना होगा, मेहनत करना होगा, sum करना होगा, चलो अगे चलते हैं, problem, solve, 4 cos x plus 3 sin x equal to 5, मगर यह कभी-कभी किसी school में यह पूछ भी दे आ जाता है, कभी-कभी, यह sum हाँ, यह sum मैंने कभी-कभी देखा, भी यह teacher पूछ भी देते हैं, तुम मोला कि सर, polar formula को standard नहीं है, तो सर क्या करोगी, सुन्दर सा चीज है, half-angle formula, सर क्यों बताता हूँ, जब तुम cos x को 1-10 square x by 2, divided by 1 plus 10 square x by 2 लिखते हो, और sin x को तुम 2 10 x by 2 by 1 plus 10 square x by 2 लिखते हो, तो यह क्या बन जाता है, देखो, 4, 1-10 square x by 2 by 1 plus 10 square x by 2, plus 3, 2 10 x by 2 by 1 plus 10 square x by 2 is equal to 5, इसमें दो अलग अलग value था, cos और sin, मगर ध्यान से देखो, यह केवल 10 x के term में है, क्या कर सकता हूँ, कोई कुछ बोले, क्या करूँगा, अब क्या करूँगा, 1 plus 10 square x by 2 is equal to 5, क्या करूँगा, यह क्या करूँगा, यह क्या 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 हो, 10 x by 2 is equal to 6, यह क्या, यह यह नहींदा नहींदा हूँ, मैं जानता हूँ, यह भी दिमाग में आरा होगा, मगर परले, मुल्टिप्लाय करने वाला तो था ही, मगर मैं वह नहीं पूछ रहा हूँ कि आगे मैं छोड़ दो क्या यह कॉड़िटिक बने का टीम है हाँ यह यह नहाँ तो वह क्यों सॉल करो वह सॉल करके टाइम के अपर बाद करो कॉड़िटिक इंटी सॉल करके देखें लिखना है तो लिख लो दो मिनट का टाइम देता हूँ यह सब ट्रिक्स हैं यह सब कॉंसेप्ट नहीं है यह सब ट्रिक्स हैं यह सब करना होगा तब जानना होगा और तुम्हें बहुत ट्रिक्स मिलेंगे चीजों को उसमें ठीक है क कि सम्स को सॉल करना होगा देखना होगा और सम्स को सॉल करना होगा तो एक समय ताइम लग सकता है, तो उस प्रोसेस को एंजोई करना होगा। तो एक समय ताइम लग सकता है, चलो, आगे चलो? 10theta minus 15 degree is equal to 10theta plus 15 degree. Solve करना है. तुम लोगा कि इसार बड़ा प्रप्रप्लम है. 15 degree standard नहीं है. मैं कॉँगा कि एकदम दिमाग में प्रेशर डालो. और तुम लोग में से कोई बोलो. जब हम ऐसा कुछ देखते थे थे तो हमारे दिमाग में कुछ आता था. यही चीज. यही चीज. यही चीज सीखना है. करत-करत अभ्याज जर्मती हो सुजान. जितना प्रेक्टिस करते रहोगे चीज उतना ही आते रहेगा. तो मैं ठीटा प्लस 15 डिग्री बाइ 10. ठीटा माइनस 15 डिग्री इस एकल टू 3 बाइ 1. मैं इसको नीचे लेकर आ गया. तुम जानते हो साइन कॉस में चेंज करना होगा. अब क्योंकि एक्जाम में तुम्हारे पास लिमिटेड टाइम है. बार बार ठीटा प्लस 15 और ठीटा माइनस 15 लिखना कितना बुरिंग काम है. क्यों ना हम एक काम करें. ठीटा प्लस 15 डिग्री को केपिटल ले ले ले, ठीटा मैनस 15 डिग्री को तुरा जिन्दगी को आसान करना सीखो. तो तुम लोग बोले कि सर हमने आसान कर लिया पढ़ना ही छोड़ दिया है. नहीं वो जिन्दगी को आसान करना नहीं होता है. कोई कि बाद में ज्यादा महनत करना पड़ेगा, sin A cos B divided by cos A sin B is equal to 3 by 1, componendo and dividendo, sin A cos B plus cos A sin B divided by sin A cos B minus cos A sin B is equal to 3 plus 1 by 3 minus 1, तो this implies sin A plus B divided by sin A minus B is equal to 2, sin A plus B, sin twice theta, this implies sin twice theta divided by sin A minus B, sin 30 degree is equal to 2, तो this implies sin 2 theta is equal to 1, तो hence twice theta is equal to 1 किसके लिए था, sin 90 degree के लिए, तो N pi plus minus 1 to D power N into pi by 2, निकाल के देख ले न, answer आ जाएगा, ताइम देता हूँ न, दो मिनेट का टाइम दे रहा हूँ, तो वो जो स्टाइटिंग में जो कंपोनेंटों डिवेदेंटों दिमार्ग में आएगा, वही तो करत करता भ्यास जर्मती हो सुजान, ठीक है, देखो, यह जो कहा जाता है कि नहीं, कोचिन सेंटर यहा, आकार होता है, कोचिन सेंटर, मैं तो टुटेरियर सेंटर है कि यहल मैट्स करभाता हूँ, चीजों को रटाते हैं, यह सुनके बड़ा अजीब लगता है हम लोग को कि रटाते हैं, कोशन बैंक सॉल करके देखो तो रट के वो सॉल कर पाओगे, डीपी सॉल करके देखो र हैं इसलिए ट्रिक्स का जानना चाँ ए सлемgenije चलना चाहिए हैं जाम्रोम करके देखो बड़ा है, सुछता है कि जा बांसर कर ऴाल के और ट्रिक्स का यौर कर आया तो उसका फिंगर मैमोरी होता है, जितना प्रेक्टिस करते जाओगे उतना फिंगर मैमोरी आएगा ठीक है, मगर वही देख ना, वही जब यॉरकर एक lower the order batsman खेलने के लिए जाता है, हर वजन सिंग तो उसका paw में लग जाता है, बाउंसर उसके सर में लग जाता है, क्योंकि उसका practice नहीं है वहाँ पे, क्योंकि वह ज़्यादा batting practice नहीं करता है, तो यह practice के उपर है ना, कि त उतना ज़्यादा practice करोगे, finger memory तुम्हारा उतना ज़्यादा होगा, और जितना ज़्यादा finger memory होगा, तो तुम्हें पता चल जागा रहे, बाउंसर आ रहा है, तो मैं थोरा सा flick कर देता हूं, six चला जाएगा, तो वह तो practice करना होगा ना, वह देख के तो यह नहीं सकता है, यहां conceptually तुम सोचोगे और उसके बाद करोगे, वो ठीक है, नौक ओट examination कभी भी वो नहीं है, कहीं कभी, all our world में कहीं कभी, नौक ओट examination वो नहीं होता है, नौक ओट examination का मतलब वो जहां पर candidates बहुत जादे होते हैं, और selection कम का होता है, मैं उसका बात कह रहा हूं, चलो, आ मुझे न, दू-तिन चीज बताना है, क्योंकि जब मैं इस लिए, कभी-कभी मेरे seat में तुमें मिल सकता है, तुम 99% टाइम तुम यह answers नहीं देखोगे, तुम बोलोगे, हसर क्यों, मैं बताता हूं, जब sin theta 1 होता है, तो हम general value को कुछ अलग तरीके से भी लिख सकने हैं, ध यहीं पर sin theta 1 होता है, और कहीं भी 1 नहीं होता है, और यह वाला line twice and pi था, और यह pi by 2 ज़्यादा था, तो क्या मैं theta को ऐसा नहीं लिख सकता हूं, twice and pi plus pi by 2, क्या यह समझ में आया, कहीं इस से अच्छा लग रहा है, तुम बोलोगे, सर क्या यह गलत है, यह गलत नहीं है, मै मगा जो तुम objective answers देखोगे, तो sin theta 1 को हम theta twice and pi plus, क्योंकि यह दिखने में अच्छा लगता है, ठीक है, और कोई reason नहीं, यह दिखने में अच्छा लग रहा है, कई बार tapographic में whole to the power n को लिखने में author को जादा problem होता है, तो अगर ऐसा case है, तो sin theta is equal to minus 1 को क्या लिख सकता हो, क क्योंकि तुम नीचे की और आ रहे हो, तुम नीचे की और आ रहे हो, तो यह minus pi by 2 हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, twice and pi minus pi by 2, लिख लो आय तो लिख लो फिर आगे चलते हैं, ठीक है, तो इस type से कुछ minor changes कभी-कभी आ सकता है, तो तुमें options को, वो तो option को कैसे करेंगे, व तुम लोग में कई लोग मुझे मैसेज अभी बेज रहे थे, कि सर आपके assignment sheet का answer और मेरा answer अलग आ रहा है, उससे घबराओ मत, अगर तरीका सही है, तो अभी वही सीखो, दोनों चीज हम लोग एक साथ क्यों सीखे हैं, मगर मेरा कहना है कि कभी-कभी answer देखके तुम तुम जड़ा होगा, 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 तुम चलो, आगे और चल रहा हूँ, अब मैं तुमको और एक चीज बताता हूँ, कभी-कभी दो equation दिया रहेगा, तब क्या होगा, जब दो चीज दिया रहेता है, जैसे मैंने दिया, sin theta is equal to minus half, cos theta is equal to root 3 by 2, अगर simultaneous equation इसे हम लोग कहते हैं, स्पेलिंग देख लेना या, इंग्लिस क्लास में नहीं हो, simultaneous equation, दो एक question जब दिया रहेता है, तो क्या, तो दोनों ही अगर satisfy करना होगा, तो इसका बड़ा basic algorithm है, fine quadrant, क्या quadrant में होगा, तुम मुझे बोलो, अनाम से, अनाम से, अनाम से बोलो, कौन से quadrant में ठीटा होगा, sin negative है, sin negative है, cos positive है, cos positive है, कौन सा, fourth, निकल गया fourth quadrant, निकला, first, second में find value, तो fourth quadrant में theta, minus 1 by 2 किसके लिए था, pi by 3 के लिए था, fourth quadrant में हो जाएगा, 2 pi minus pi by 4, sorry, pi by 3, pi by 6 होगा, तो theta 11 pi by 6, अब तुम के बार fourth quadrant में हो, very good, ध्यान से देखो, तुमको 11 pi by 6 मिला, पहली बार, हाँ, ठीक है, मिला, मगर जब तुम और एक बार घूम के आओगे, फिर से तो मिलेगा, अब कितना बार घूम के आए, तुम बोलो, sorry, ये गर, ये मैंने गरत बना दिया था, 11 pi by 6 तो नीचे जाए, sorry, तुम जब ऐसा घूम के आ रहे हो, तो तुमें 11 pi by 6 मिला, very good, मगर अब जब तुम dotted line में और एक बार घूम के आओगे, दुबार 11 pi by 6 मिला, तो बोलो, कितना ग्यूम हो, कितना rotation के हो, कितना degree rotation के हो, या radiant rotation के हो, समझ मैंना क्या हो रहा है, तो उसके बाद हो रहा है, ये 2 pi plus 11 pi by 6, तो जनरल वैल्यू के लिए हम लोग क्या लिख देते हैं, twice and pi plus 11 pi by 6, तो मैं दुबारा क्या रहा हूँ, क्या हुआ, जैसे, ठीक है, और एक सम्में करवा देता हूँ, प्राब्लम, जैसे अगर मैं तुम समझ में ठीटा का वैल्यू, वन के लिए, pi pi by 4, pi plus pi by 4, तो ठीटा का वैल्यू, 5 pi by 4, अगर ठीटा 5 pi by 4, तो जनरल वैल्यू क्या होगा बोलो, मैंने भी कुछ बोला था, तो त्वाइस एंड पाई, प्लस, 5 by 5 by 4, लिखना है तो लिख लो ये दोनों चीज, तो जनरल वैल्यू के लिए ये काम करना पड़ता है, मेहनत करेंगे हम, सही माईने में, झाल झाल तो टाइमर देना भूल गया रहे हो गया है एक मिनट का टाइम दे दिया है हाँ एक मिनट का टाइमर दे दिया है तो बरारम सली का टाइमर देने से मेर लिए भी अच्सा होता है मिनट करेंगे खूब डाउट पूछेंगे झाल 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 कि चलो आगे चलो तो हम लोग ट्रिक में थे लास समा इस टाइब का लास सम जिसमें मैं तुम्हें यह बताना चाहता हूँ कि देखो भीया मैट्स को एप्रिशेट करते हो तो खुस हो जाओगे मतलब सर ऐसा भी होता है बोलोगे यह सॉल करना है क्लास एथ या नाइन्थ का कॉंसेप्ट है तो मुला कि सर ऐसा नाइन्थ में अमने साइन कॉस सीखा ही नहीं था टेंथ में जाके सीखाया भूल गायों ओ सॉर्डी वन प्लस साइन क्यूब एक्स प्लस कॉस क्यूब एक्स is equal to 3 by 2 into 2 sin x cos x 2 to cancel 1 plus sin cube x plus cos cube x is equal to 3 sin x cos x पकर पा रहे हो 1 cube plus sin x ka whole cube cos x ka whole cube 3 into 1 into sin x into cos x तुम पोलोगे सर्च हो रहे है ना सर क्या बोल रहे है A cube plus B cube plus C cube is equal to trice A B C कब होता था? Only if तो condition था आइदर A plus B plus C is equal to 0 और A is equal to B is equal to C A is equal to B is equal to C का तो मतलब हो गया कि sin x cos x अभी तुम स्टेंडर्ड डेखते हो तो तुम बोलोगे सर्च अभी आपने हाफ एंगल फार्मला भी करवा है था है उससे भी एंसर आजाएगा कुछ अलत चीज़ कराता हूँ polar form half angle को छोड़ो sin x को ऐसा लिख सकते हो 1 plus cos x sin x के बदले क्या है 2 sin x by 2 क्या तुम बोलोगे सर् यही चीज़ इतना speed में दिमाग में मेरा नहीं आता है एकदम मत घब रहा हो एकदम मत घब रहा हो अगर महनत कर रहे हो तो तुम्हें गलत फैमी है कि तुम्हारा जो examination है वो एक महने के बाद है देर महने के देर साल के बाद है देर साल से ज़्यादा time है तुम्हारा examination में अल्मूस्ट दो साल के बाद है DPPs दोगे, तेस्ट करोगे revision class होगा तो धीरे धीरे आएगा ना दिमाग मेरे तुम्हों लोगे साल मगर आप जो आप quality का शुरू कर दोगे I cannot wait, मैं कैसे wait करूँगा तुम्हारी लिए पहले ये फूरा आ जाए तुम्हारे दिमाग में फिर उसके बाद करो, तुम्हों लोगे नहीं साल सर्फ टैंट में होता था अरे अभी भी बोर्ट में हो रहा है कि क्या किसी ने बोर्ट लेवल में टिग्नोमेटिक एक्वेशन NCRT उठा के देखा है क्या सम है उसमे 9 सम है टिग्नोमेटिक एक्वेशन में 9 सम हैं, सम का आउकात ही नहीं है एक घंटा नहीं लगता है करने में मतलब यह डूसरा क्लास है मेरा मतलब मैं तीन घंटा दे रहा हूं तो बोर्ड लिवल में उस वड़ प्हिल भी ऐसा था उस वड़ भी अभी भी ऐसा है मागा नाइंट टेंट में भी तो यह दो पॉसिबिल्टी देगा, क्या देगा? या तो cos x by 2, 0, नहीं तो क्या? sin x by 2 is equal to cos x by 2, आगे तो करनी रहा हूँ, आगे तुम लोग कर पाओगे. लिखना है तो लिख लो, तो यह 2 मिनिट का टाइम दे रहा हूँ लिखने के लिए, और आगे चलते हैं. तो समझ में आया, tricks, क्या? ट्रिक्स, दिमाग को खुला रखोगे. ठीक है? और यह मेरा responsibility है, कि इस टाइब के सम्स को मैं तुमें दूँ, मगर यह तुम्हारा भी responsibility है, कि तुम घर में बैठके तब ऐसे सम्स को करो. बस मैं एक ही चीज़ चाहता हूँ कि सर, आप बहुत सम्स देते हो, सर, मुझसे किवल चाहर सम हो बाता है, मैं demoralize हो रहा हूँ. एकदम गलत बात है. चाहर सम हो रहा है, चाहर सम ही करो. देखना, कुछ दिन के बाद वो 5 होगा, कुछ दिन के बाद वो 6 होगा. देखो, drastic improvement का कभी भी यह मैं सोचो कि दो दिन में में मेरे पास drastic improvement हो जाएं. इस आलवेस बेटर कि आज ठीक है, तुमारा आज केवल 3% improvement हो, केवल 2% improvement हो, मैं सोचो कि अगर तुम 2% improvement केवल, पास दिन में तुम अगर 2% improvement करते हो, तो कोई problem नहीं है. एक महने में तुमारा कितना improvement हो जागा, तुम यह सोचो. और तीन महने में तब सोचो. improvement हर समय वैसे ही होता है, improvement कभी instantly नहीं होता है, कि हाँ अभी तुम यहाँ पे तुम आचानक 100% improve करोगे, और फिर उसके बाद नहीं हो पाएगा. वैसा नहीं होता है. थीका, मैनने गलती ले लिखाए. sorry. minus common लेने सो तू आजाएगा? हाहा. थीका, मैनने गलती लिखाऊ. htиях. तरीका. यह minus लेने सो तो आजाएगा, इन्तु एक minus ले ले, तो फिर मैननने sin x by 2 ले ले, तो आजाएगा, थीका, वहो ऐजाएगा. आगे चलता हूं, आगे चलू में? हाँ सर, चलो ठीक है तो तिग्नेमेटिक एक्वेश्न मुझे यही तक कराना था, अल्मूस्ट ठीक है, अब बाकिका जो चीजे हैं, वो तुम लोग डाउस पूछोगे, करोगे, मगर अल्मूस्ट ठीक है, मैं कभी-कभी डीपीप में टिग्नेमेटिक एक्वेश्न अब तुम्हें दे सकता हूं, इतना करा दिया अब तुम लोगों को मैं कराता हूँ चैप्टर नंबर फाइव, बोर्ड लेवल में आता हूं कॉम्प्लेक्स प्लस क्वाडरिटिक, बढ़ा असान सा टॉपिक है, क्वाडरिटिक बहुत सालों तक, रूट आवर माइनस वन जब आता था, तो मैठेमेटिशन कुछ काम नहीं करते थे वो बोलते थे, रूट आवर माइनस वन रियल नंबर में पॉसिबल है नहीं, तो इसलिए ये मिनिंग्लेस एक्क्वेशन है, मतलब ये एक इमेजनेरी चीज है, इसके उपर काम करके फैदा नहीं है बाद में, गौस नाम का एक जीनियस आया, उसना बोला ठीका मैं सॉल नहीं कर सकता हूँ, मर में एक सिंबल तो दे सकता हूँ, उसने एक सिंबल दिया, i is equal to root over minus one को, और इसके साथ उसने खेलना शुरू किया, उसक्त तक उसे यह नहीं पता था, कि वो जो नया चीज निकाल रहा है, वो बाद में जाके, एलेक्ट्रो डैनेमिक्स के, उस सम को सॉल करने में हल्प करेगा, जिसे नॉर्मल तरीके से सॉल नहीं किया जा सकता है, उसमें अभी तुभे जाने का जोरत नहीं है, तुम्हारे कोर्स में वो चीज नहीं है, उसने क्या, तूट आवन मैनस वन दिया, कि देखो इसी को कहते हैं जीनियस, कितना, उसने कुछ किया ही नहीं, उसने बस एक सिंबल दिया, और उसने बोला कि मैं इससे एक अलजब्रा बनाऊंगा, that is known as complex algebra, तुम्हारे कोर्स में वही algebra कोर्स में है, मैं जो electrodynamics का पार्ट बोल रहा हूं, वो integration का पार्ट है, बात में जाके देखा गया, कि कुछ integrations इससे solve नहीं किया जा सकता है, real method से, complex number के help से, उसे solve करके, उसका real value निकाला जा सकता है, मगर वो तुम्हारे कोर्स में नहीं है, तुम्हारे कोर्स में शुरुआत यहीं से है, मतलब symbol से, ध्यान से देखो, e एक symbol है, जिसका एक numerical value है, pi एक symbol है, जिसका एक numerical value है, i एक symbol है, जिसका कोई numerical value नहीं है, समझ मैं है, मैं क्या बोल रहा हूँ, i जस्ट एक symbol है, जैसे तुम 10x by 2 को t देते थे, Gauss ने देखा कि जब i को मैं root आवर minus 1 दूँँगा, तब i square जो है, root को खतम होके, minus 1 आजाएगा, अगर अब मुझे i cube कभी मिलेगा, तो मैं उसे i square into i लिख सकता हूँ, और i square minus 1 है, i root over minus 1 है, तो root over minus 1 को लिखे हैं, i लिख देते हैं, क्योंकि i के term में ही चाहिए, i square minus 1 है, multiplied by i, तो this is nothing but minus i, और i to the power 4 में उसने देखा, कि वो i square का whole square है, मतलब वो minus 1 का whole square है, यह 1 है, तो यह खेला, यह एक game खेल रहा है, मतलब 1 होने के बाद अब वो repeat करने लगेगा, जब मैं तुमसे i to the power 5 पुछूँ, तो वो i to the power 4 into i होगा, मगर i to the power 4 क्योंकि 1 होता है, तो वो केवल i देगा, जब मैं i to the power 6 पूछूँ, क्योंकि वो i to the power 4 into i square होता है, तो यह 1 into केवल i square, i square देगा, मतलब i का अगर तुम्हें कोई भी बड़ा value दे दिया जाए, जैसे i to the power 38, तो तुम 4 के multiple के आसपास सोचोगे, कि तुम i को लिख सकते हो 36 plus 2, सर आप 36 के बारे में क्यों सोचें, क्योंकि 1 जो है, वो multiplicative identity है, और multiplicative identity का आ जाना, मेरे लिए एक खुबसूरत चीज होता है, तो इसे i4, whole to the power 9, into i square, i to the power 4, 1 है, तो 1 into i square, विच इस नठीज है, तो तुमने देखा कि, अगर मैं 38 को 4 से डिवाइट करूंगा, तो मेरा reminder जो आएका वो 2 होगा, तो इसलिए answer के बाल i square है, तो हैंस अगर कभी भी कोई i to the power n दे, तो मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं n को 4 से डिवाइट कर दूंगा, जो reminder आ रहाएगा, वो वही value देगा, इसलिए अगर मैं तुमसे पुछो, i to the power 11 कितना होगा, i to the power 11 कितना होगा, i to the power 11 कितना होगा, तो समझ में क्या है, क्योंकि चीज रिपीट कर रहा है, हम जान रहे हैं, मैं दूबारा यहां पर लिखवा दे रहा हूँ, तो यह वाला पार्ट मत दिखना मेरे ख्याले में, यह वाला पार्ट लिखना, i को रूप आवर माइनस वन, यह सिंबल है, मैं बार-बार कह रहा हूँ, यह एक सिंबल है, इसका कोई physical तुमें मीनिंग, ना तो अभी दिखेगा, और ना तो तुम, अगर master degree भी करोगे, math में तब भी नहीं दिखेगा, यह just एक सिंबल है, हाँ, तो i स्क्वार माइनस वन होगा, i क्यूब माइनस आई होगा, और i to the power 4 वन होगा, i to the power 5 फिर से i हो जाएगा, i to the power 6 फिर से i स्क्वार हो जाएगा, i to the power 7 i क्यूब मतलब i क्यूब हो जाएगा, और i to the power 8 फिर से 1 हो जाएगा, तो तुम बोल रहे हैं, देख रहो, यह चार-चार के साइकल में गूम रहा है. इसलिए मेरा फार्मूला ये था, ये फार्मूला था मेरा, कि R जो है, वो reminder when N is divided by 4. किसी को लिखना है तो लिख लो, कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो. यहाँ पे कहीं बे doubt है तो. कुछ और भी अगर doubt है तो पूछ सकते हो. कुछ पूछ सकते हो. कुछ पूछ सकते हो. के मतलबुक्स पावड टूल है. मतलब सही मायनी में फिजिक्स के बंदे लोग कॉम्वेक्स नमबर ज्याधा पते है कंपेरेड टू मैठमेटिक्स के बंदे से. मतलब mathematics के बंदा complex number वही पड़ता है जो complex के उपर research कर रहा होता है मगर physics के variety of topics में complex number लगता है चलो, आगे चलते हैं आगे चलो? 1 by i जब भी तुम्हें दिखेगा तो normally i को नीचे नहीं लिखा जाता है यह कोई नया चीज नहीं है तुम लोग देखते होगे जब भी normally root 2 by suppose 2 by root 2 मिलता है तो normally हम लोग root 2 नीचे रखते नहीं थे नहीं क्या तो normally यह rule जो हम लोग ने उसमें भी देखा था 1 by 1 minus root 2 तुम देखोगे answer में नहीं मिलता था 1 plus root 2 से multiply कर देते तो वो चीज़ यहाँ पर आप सिखा रहा हूँ वही चीज़ सिखा रहा हूँ 1 by i को normally हम 1 by i में नहीं रखते है हम क्या करते हैं 1 by i को i और i से multiply कर देते है उससे फैदा होता है कि उपर i और नीचे minus i square आ जाता है sorry, नीचे i square हो जाता है i square का value minus 1 था तो hence यह minus i हो जाएगा क्योंकि i square equal to minus 1 ठीक है तो यह सिख को नीचे नीचे normally i नहीं रखा जाता है not desirable है तो ना तो R2 सर्मा में ना तो NCRT में कभी भी वो answer मिलेगा जिसमें डिनोमेटर में i रहता है तो जैसे अगर मैं तुम से पूछता हूँ i to the power minus एकदम असान सम ले लेता हूँ 401 या 403 लेता हूँ 403 तो क्या हो जाएगा तो तुम यह 1 by i to the power 403 करोगे 403 को जब 400 से divide 4 से divide करो कि तो reminder 3 आ जाता है मगर i3 क्या था i3 जो था वो minus i था तो minus i तो हम जानते हैं 1 by i जो है वो minus i है तो minus common होगा minus 1 by i तो यह उपर जाके क्या बन जागा i into कितना minus उपर जाके क्या बन जागा 1 by minus i तो i of क्या minus i तो minus minus cancel answer क्या है तो किसी को लिखना है तो लिख लो तो desirable नहीं है कि denominator में तुम आई तो होगे सब को सिक्रेगा जोल इतनी है रहें सब को सिक्रेगा जोल इतनी है प्राब्लम तो जैसे अगर तुम लोग का एक मार्स का सामायागा कि i to the power 19 प्लस 1 by i to the power 25 का whole square का value निकालो तो निकालो i to the power 19 तो क्या हो जागा i to the power 19 तो मारे पास में मुझे ज्यादा बेटरught यह लगता हा i to the power 19 तो मुझे ज्यादाव नईटेन को जो भी लगता है पहले तुम अगर जैसर भी 9 तो मुझे यह ज्यादा बेटर लगता है i to the power 19 को जबाएट कर और मैं दिवाइट करण का 4 से तो रिमाइंडर 3 आजाता है समझे में आया, हाथ तू थाओ ने साला गेच शकता हू तुम चीजों को ब्रेक भी कर सकते हो, 1 प्लस आई का होल क्यूब है, तो जो नॉर्मली फार्मला लगता था, वो फार्मला यहां पे भी लगेगा, जो रियल नंबर में लगता था, A प्लस B होल क्यूब का फार्मला, कि A क्यूब, प्लस 23 A स्क्वार B, प्लस 23 A B स्क्वार प्लस B क्यूब, तो अगर वो फार्मला लगा होगे, तो 1 क्यूब 1 हो जाएगा, प्लस 23 A स्क्वार B, तो I, प्लस 23 A B स्क्वार, I स्क्वार, प्लस B क्यूब, I क्यूब, तो 1 प्लस 23 I, प्लस 3 I स्क्यूब के बदले, माइनस 1, सर 4 का formula मुझे भी तक नहीं पता है मैंने भी bernumail theorem नहीं कराया तो ऐसे में हम लोग क्या करेंगे 1 प्लस i का whole square के साथ whole square ले लेंगे तो सर क्या फैदा देखते हैं whole square इसे break करो 1 square plus twice i plus i square क्या दिल खुस हुआ तुम बोलोगे सर sure shot हुआ minus 1 i square था minus 1 और i को cancel करोगे तो यह twice i का whole square हो जाएगा मतलब 2 square into i square 224 into minus 1 is equal to minus 4 किसी को यह दो सम लिखना है तो लिख लो फिर आगे चलते हैं अईँआए सर कुआए कुआए चलो आगे चलता हूँ आगे चलो अगे चलो अगे चलो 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 कभी कभी तुमसे ये भी पूछा जा सकता i plus i square plus i cube plus i to the power 4 dot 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 i to the power 100 तो एक तो तरीका है कि तुम gp का formula लगा दूँ मगर मैं भी board level में हो तो gp का formula नहीं लगाता हूँ तो मैं कुछ एक pattern दिखाता हूँ 4 का cycle थाना रे i plus i square plus i cube plus i to the power 4 क्या होगा बोलू i i होगा i square minus 1 होगा i cube minus i होगा i to the power 4 plus 1 होगा तो क्या सब cancel होके क्या होगा 0 i to the power 5 i to the power 6 i to the power 7 i to the power 8 क्या तुम बोलो कि सर बोर कर रहे हो सीम चीजी होगा आपका i to the power 5 is nothing but i तो तुम समझ में है क्या 4-4 का cycle अगर मैं लूँगा तो क्या होगा समझीरो होगा एक काम करता हूँ 100 नहीं लेता हूँ 50 ले लेता हूँ तब बोलो क्या होगा क्या 50 में 4-4 का cycle होगा या बच जागा कुछ तो बच जाएगा समझ में आ रहा है तुकि 58 नंबर से हैं तो i plus i square plus i q plus i to the power 4 ये cycle तुम्हारा चलेगा वो cycle तुम्हारा चलेगा i to the power 43, 44, 45, i to the power 46, i to the power 47, i to the power 48 तो क्या बच गया i to the power 49 और i to the power 50 तो क्या फाइदा ये पूरे का ये venesis हो जागा नहीं क्या venesis का मतलब 0 तो बच क्या गया तुम्हारा पास i to the power 49 और i to the power 50 49 को जब तुम 4 से डिवाइट करोगे तो reminder i आता है 50 को करोगे तो i square आता है तो answer minus 1 plus i खिला खतम लिखना है तो लिख लो मैं gp वाला side में लिख दिया हूँ क्योंकि gp का एक sum मैंने दिया था वो लगाने से भी answer आ जाता है क्योंकि आता है कि आगे चलता हूं कि आगे चलूं कि अब देखो अब अभी तक मैं अलग लेके आ रहा था अब तुम लोग को पहली बार यहां पे देखा कि ऐसे नंबर्स दिखेंगे ठीक है तो कॉंप्लेक्स नंबर में जब तुम काम करोगे तो तुम्हें कोई कॉंप्लेक्स नंबर ऐसा दिखेगा अब प्लस आई बी जैसा जिसमें ए बी रियल है जीरो भी हो सकता है बी बी जीरो हो सकता है मतलब Every real number is a complex number Every complex number is not a real number तब हम इस A को कहते हैं और normally complex number को हम लोग Z से दिखाते हैं तो यह Z है तो A जो है This is known as real part of Z Real part of Z इतना लंबा नहीं लिखते हैं R E of Z लिखते हैं केवल B, I नहीं B जो है उसे imaginary part of Z कहते हैं imaginary part of Z इसे I am of Z दिखते हैं तो Z A प्लस I B था अगर B 0 है तो Z A होगा जिससे हम purely real कहते हैं अगर A 0 है तब Z I B होगा यार रखो मैं फिर से कह रहा हूँ A भी real number होगा मगर हां इससे हम purely complex कहते हैं क्योंकि इसमें real part नहीं है तो मैं एक चीज करके दिखाना चाहता हूँ मैं multiply करना चाहता हूँ A प्लस IB को A माइनस IB से ठीक है तो कर सकते हो ये तो A प्लस B A मैनस B का फार्मला है तो ये A square माइनस IB का whole square तो क्या मिलेगा A square माइनस I square B square मगर I square माइनस 1 था तो ये क्या मिलेगा A square प्लस B square A भी real number है हैंस ये real है तो कोई भी complex number को अगर तुम्हें उसे real सब्स बनाना है तो उसे A माइनस IB से मल्टिप्लाई कर दो ये इतना important quantity है कि ये दोनों का नाम है हम कहते हैं they are conjugate of each other मतलब सर अगर Z A प्लस IB है तो conjugate का symbol Z bar होता है जो A माइनस IB केवल imagery part का number change होता है हां और हमने क्या देखा जब मैं Z को Z bar से multiply करूँगा तो मुझे A प्लस IB into A माइनस IB मिलेगा जो मुझे कुछ दे रहा है A square प्लस B square जिसका कुछ नाम है जो हम बार में देखेंगे और ये purely एक real number है तो इसलिए अगर मैं तुमसे पूछू कि Z is equal to 4 माइनस 3i तो Z bar क्या होगा कोई बोलेगा थोड़ा हल्ला करो अच्छा लगे 4 plus 3i 4 plus 3i Z अगर minus 2 minus i है तो Z bar क्या होगा minus 2 plus i minus 2 plus i Z अगर 5i minus 3 है तो क्या होगा Z bar minus 5i minus 3 minus 5i minus 3 सब्सक्राइब है इमेजरी पार्ट का चीट चेंज होगा किसी वह कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो लिखना है तो लिख लो सर उपर आप क्या बताना चाह रहे थे उपर एक हेडिंग जे सकते हो conjugate आफ और कॉंपलेक्स नबर सर देरफोर से conjugate वाला पर्ट थोड़ा समझा सकते हैं कहां से बोल कहां से यह वाला Z A plus यह समझ में आया है पहले यह समझ में आया सर नहीं सर वही नहीं मेरा कहना है अगर B 0 होगा तो बोल ना क्या होगा अगर B 0 होगा तो यह खतम हो गया अब अगर a 0 हो गया, तो क्या हुआ यह बोल? रियल पार्ट? complex मतलब purely complex, समझ मैं है? complex तो ये भी है, complex तो ये भी है गर a 0 होने से producerate complex नहीं है, pure complex है तो purely complex कहते हैं, तो ये समझ मैं है? हाँ, उसके बाद मैंने बोला कि मैं करके देखता हूँ जब मैं a plus ib को a minus ib से multiply करूँगा तो ये तो x plus y into x minus y का formula लग जाएगा लगे गा है नि तो i square के बदले क्या लिख सकते है तो ये समझ में आ गया तो मैंने यहाँ पे देखा कि ये बदा सुन्दर चीज़ बन गया पहले मैंने देखा ठीक है मतलब ये कुछ ऐसा है कि root 2 minus 1 को rational बनाने के लिए क्या करोगे किसे multiply करोगे किसे root 2 plus 1 बस वही चीज़ सोचो ठीक है तो वही कुछ कर रहा हूँ यहाँ पे कि मुझे real number बनाना है rational नहीं real number बनाना है ठीक है तो लिखना है तो लिख लो समस्क्राओंगो तो ज़्यादा क्लियर होगा ठीक है यह तो definition है ठीक है यहाँ पे बहुत ज़्यादा कई डाउट है तो पूछोगे मगर मुझ से हाँ sir sir अब z और z देश से एक पर समझा सकते हैं कि अमेरा connection कट हो गया था यहाँ पर मेरा कहना है यह सिंबल है इसको हम conjugate of z कहते हैं conjugate of z यह सिंबल है जब भी a plus ib होगा जब भी a plus ib होगा तो जब बार हर समय a minus ib होगा यह कोई थियोरी नहीं है यह definition है समझ में आया या जब a plus ib into a minus abe करता हूं तो कुछ अच्छा मिलता है च्या तो तुम लोग को जब मैं यह definition दे रहा होता तो तुम्हारे दिमाग में आता सर आप पहले यह definition क्यों दे रहे हो तो मैंने definition से पहले ही तुम्हें उसका application बता दिया कि अगर मैं complex number को उसके conjugate से multiply करूँगा तो मुझे हर समय क्या number मिलेगा अब तुम्हारे दिमाग में आखा सर क्यों परहाद आप यह चीज़ जस लिख लो इसे एक बार मतलब देखो क्या होता है मैं तुम्हें फिर से कहता हूँ अगर यह class मेरा physical class होता तो मेरा यह blackboard होता है मैं blackboard का तीन भाग करता हूँ यहाँ पर मैं तुम लोग को conjugate का definition देता है और नहीं रुकता speed में एक sum करवा देता है और उसके बाद बोलता पूछो तो जब मैं यह दोनों एक साथ करवा देता हूँ तो doubt कम होता है बर जूम में क्या है कि पहले अभी मैंने यह part करवाया तो doubt हो गई अब मैं जब इस वाले part में जाऊंगा तब भी doubt हो सकता है तो यह वाला column खाली है doubt वाला column घबराओ मत तो फिर हम लोग यहां पर आएंगे तो जूम में मेरा हाथ बंधा हुआ है कि मैं दो पेज में जाना नहीं चाहता हूँ एक पेज में इसलिए कभी कभी तुम्हें ऐसा फील हो सकता है सर आप स्पीड में ज्यादा कुछ बता दिए हाँ जान मुझके था कि एक पेज में वो आ जाए मैंने साइब भी हाँ कन्फ्यूजन वो नहीं है मैं जान रहा हूँ क्या कन्फ्यूजन है से जरूरत क्या है समझ मैं मैं जान रहा हूँ से जब आप क्यों परहा रहे हो यह इसमें क्या ज़रूत है इस पेज में क्या आपने परहा के क्यों सा बहुत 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 झाल झाल आगे चलू सब्सक्राइब कि नंबर को ना हर समय हमें ए प्लस आइबी फार्म में लिखना होता है तुम जब भी answer देखोगे इस form में होगा तो ध्यान से देखो जब मैं one byte तो यह यह form में नहीं है तो मुझे इस form में इसको लेके आना है इसे a plus ib form कहते है तो इसके लिए मैं क्या करूँगा मैं एक काम करता है अभी मैंने देखा था किससे multiply करूँगा इसके conjugate से तो अगर मैं conjugate से multiply करूँगा तो क्या हुआ नीचे तो मैंने भी देखा ही कि a plus ib into a minus ib हर समय तुम्हें क्या देगा a square plus b square तो उपर दिया 3 minus twice i नीचे क्या दिया 3 square plus 2 square तो यह real part 2 है तो this implies 3 minus 2i divided by 3 to 9 30 तो this can be written as 3 by 13 minus i times of 2 by 13 तो अब यह form देखो यह जो form है वो यह form आ गया तो समझ मैं क्यों सिखा आ गया कि अगर तुम्हें denominator से complex number हताना है तो हर समय उसके conjugate से तुम्हें multiply करना होगा हर समय जब भी ऐसा दिया रहता है तो किसी को लिखना है तो लिख लो सारे एक सम करवा हूँ कुछ पूछना है तो पूछो कि अगर पूछना है कि अगर रहता है कि अगर बाढ़ देजा वार्टना है अगर तो अगर पूछना है उसमें तो सिभ एंट्रेंस के साम होगे निया सब्सक्राइब यह मगर यह कभी कर सकता हो रहे कॉंप्लेक्स नंबर अभी बोर लेल में पढ़ा दिया तो इसी का कुछ अब्जेक्टिव समझे दूगा समझ मैं ना ताकि यह भी रिवेजन होते रहे मगर मतलब अब्जेक्टिव में रहे गा मगर मतलब जिस लेवल में जो पढ़ाए गया है कॉंप्लेक्स नंबर अभी एंट्रेंस में तो पढ़ाऊंगा नहीं है यह तो एक्स्प्रेस इन ए प्लस आई बी फाम दो में टूक जाओ मैं एक्स्प्रेस इन ए प्लस आई बी फाम 1 माइनस ट्वाइस आई डिवाइड़ बाई 2 प्लस आई प्लस 4 माइनस आई डिवाइड़ बाई 3 प्लस ट्वाइस आई तुम दोनों काम कर सकते हों इंडिविजली सबको पहले denominator हटा दो, complex number, denominator का complex number और या LCM लेके, मैं LCM वाला ज्यादा prefer करता हूँ, तो सबसे पहले मैं LCM ले लेता हूँ. तो ये मुझे मिलेगा, 1-2i, 3-2i, plus 4-i, into 2-i, तो अगर मैं multiply करूँ तो ये, 3, 1 से multiply कर रहा हूँ, plus 2i, minus 6i, 2-4i square, इसे तो समझाने का जूरत नहीं है, just break out कर रहा हूँ, 4-2-8, plus 4i, minus 2i, minus i square, whole divided by नीचे, 2-3-6, plus 2-2-4i, plus 3i, plus 2i square, तो this can be written as, i square को पहले तुम छुटा करो, तो 3 plus 2i, minus 6i, इसे हटा देता हूँ, इसे थोरा 3, minus 4i, i square minus 1 है तो plus 4, plus 8, 8, plus twice i, plus 1, क्यों? क्योंकि i square का value minus 1 है, divided by नीचे हो जाएगा, 6, plus 4, 5, 6, 7i, minus 2, तो तुम बोलोगे, सर, खेलाई ख़तम कीजेना, 3 plus 4, 7, 8 plus 1, 9, 16, minus 2i, divided by 6 minus 2, 4 plus 7i, very good, क्या करूँगा, मल्टिप्लाई करूँगा, किस से? 4 minus 7i से, मेरे खाले में यह समझ में तुम लोग को आ रहा होगा, तो this can be written as, यह तो नीचे वाला हो जाएगा, 4 square plus 7 square, उपर वाला तो दुबारा ब्रेक कर सकता है, दुबारा ब्रेक करना होगा, इसमें और कोई तरीका नहीं है, 16, 4 जा 64, minus 16, 7 जा 112i, minus 8i, plus 14i square, तुम भी बोलो के सर, क्या बोर कर रहा होगा, आप भी, नीचे 16 plus 49, तो hence, खिला करता हम करके देख लें ना, उपर वाला 10, i square minus 4 तो 10 हो जाएगा, minus 120i divided by 65, तो hence, 10 by 65, minus 1, 20 by 65, खिला करता हम, किसी को लिखना है तो लिख लो, लिखने में कोई बुराई नहीं है, थोरा pen और paper जिन लोग जो लोग नहीं लिख रहा हैं, वो भी ready करके रखेंगे, क्योंकि कुछ समभ तुम लोग को करने के लिए मैं दुखा, हलांके नहीं लिखना गलत बात है, मैं उनको नहीं बोल रहा है, जो लोग ये टॉपिक पढ़ चुके हैं, जिनके उस्कूल में खतम हो चुका है, ठीक है, उन्हें नहीं बोल रहा हूं, ठीक है, मैं खतक्राइब, रहरा हूं, प्रथेवर, अ, अ, आधेड़ सब्सक्राइब, जो रहा है, भागड़ सब्सक्राइब, न इन भागड़ झाल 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 तो वैसे अगर मैं तुमसे कुछ हो है कि तुम जानते हो कि रेसिप्रोकल इस फार्म में हम लिखते नहीं है इसलिए करेंगे तुम पूरा करोंगे क्या नहीं करोंगा तुम लोग एक चीज याद रख सकते हो अगर याद रखने का मन है तो बार बार वो जो लंबा से में ब्रेक करके लिखना हो तो वो नहीं लिखने से भी होता है ठीक है तो दो मिनट के लिए रुख जाओ मैं ज़ड़ा तो दो मिन दो नेट के लिए रुख जिए और रुख जाओ जाओ कई स्बस्ट नमबर वान, तूू, टू, ट्री, तूर फौ, पाच को शान तोंगा वी तूमरोको पाच को शान दो नफवान को कई झाल झाल जब नट इतना स्लो जा रहे की आई नहीं रहे दो मत्रों को इतना स्वीजन करें यह वे टॉटरा अपर रहे जांगी डॉट दो में तो देवस्मों प्रश्च अब शब्स करेंदें अबस्तार रहा क्या अबस्तारक अबस्तार है इंग कर दोसे है जिसी अबस्तारों आगे प्रहटें डिलिए सोच अबस्तानिम्घ्स अबस्तार जाएं ट्रच में याओ नियुखाना एंगे। चलो, पांच मैंट देता हूं, आराम से ट्राइक कोरों, पांच मैं दे रहा हूं बिलीव नहीं करोगे, NCRT का एक एक्सरसाइस खटम, तुम उल्टा के देखोगे, एक सम भी करने लाइक नहीं मिलेगा, अगर यह पांच सम हो जाता है, तुम भोलोगे, झाल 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 सब्सक्राइब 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 I square means minus 1, minus 1 plus 3, 16 plus 3 is 90. तूने यह लिखा, अगर यह है, यह whole square है, 3 square 9 नहीं होगा. तूने यह लिखा, चीजिया, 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 तूने यह लिखा, तूने यह लिखा, ज़िए लिखादे, उसके बाद वाला? B, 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 B. खरीका, B. तूने यह लिखादे, बादे लिखादे, उने लिखादे, बादे लिए्या, बता है. झाल झाल हाँ चल बोल फोर का किसे का डाव डाव तुछने में नहीं सर्माओगे मैं फिर से कहा Наो नहीं आया ये तुमारा हक है कि सर मुझसे नहीं आया मुझे एक बार बनवा की दिखाइए मेरा नहीं निकला नहीं निकला ठीक है सब्सक्राइब यह तुम्हारा हाग है कि सर नहीं बना इन्टी जिरो तो जिरो ही हो जागा ना तो यह हो गया 3-2i by 5-4i plus 3 plus 2 डामनेट एक दम नहीं सरमान है रहे शीख रहे हो ना जिनका आया ठीक है ठीक है ठीक है बहुत लोग बहुत लोग को बहुत लोग डिमर्लाइज हो जादा सर बाकियों का वह गया मेरा नहीं आया अधि ऐसा थे नहीं कि किसी का आया तो वो बाइबर्थ इस चीज को जानता था ठीक है वैसा थे नहीं ठीक है तुम्हारा भी आगर प्रेक्टिस कर लोगे तो 5 3 जा 15 minus 5 or direct 5 minus 3 4 जा 12 y minus 5 2 जा 10 i minus minus 4 2 जा 8 i square plus 3 5 जा 15 plus 12 y plus 10 i plus 8 i square divided by नीचे तो आगया 5 square plus 4 square क्या फायदा 12 y 12 y cancel 10 i 10 i cancel तो ये 15 plus 15 30 plus 16 i square divided by 25 plus 16 तो this can be written as 30 minus 6 जागर divided by 25 plus 16 तो 30 minus 16 40 by 14 1 आया समझ में जिसका नहीं आया था कहां गलत कर रहा था जाल काल कि पांगा निया चलो कॉसमबर 5 तो यह लिखने का टाइम नहीं दे सकता हूं sorry यह लिखने का टाइम नहीं दे सकता हूं 5 ठीक है 5 क्या था 5 क्योंका 5 में क्योंका डाउट होगा हो सकता है मैं 5 में पूछ नहीं रहा हूं आया है नहीं मैं खुद करवा रहा हूं 1 plus i by 1 minus i to the power 4 and plus 1 इसके बारे में चिंता नहीं करोगे पहले रेस्नलाइस कर दोगे जैसे रेस्नलाइस करोगे दिल्खुस हो जाएगा दिल्खुस हो जाएगा दिल्खुस हो जाएगा दिल्खुस हो जाएगा नीचे तुम्हारे पास मिलेगा 1 1 minus i into 1 plus i तो रियल पार्ट वन स्केर हो जाएगा इमेजरी पार्ट भी 1 स्केर होगा नहीं करोगा उपर 1 plus i का होल स्केर हो जाएगा तो नीचे 1 plus i का होल पास हो जाएगा 1 plus twice i plus i square divided by i square plus one क्योंकि i square 1 हो जाएगा उपर 4n plus 1 तो रहेगा ही तो इससे इसका value तुम्हारे पास i square minus 1 था इसले ही और यह cancel हो जाएगा तो यह twice i divided by 2 to the power 4n plus 1 2, 2 भी cancel हो गया, तो I to the power 4 and plus 1 4 and plus 1 को जब तुम reminder करोगे 4 से divide करोगे, तो reminder 1 आएगा I to the power 1, answer I है answer I है, answer I है क्या CI था? Yes, sir, CI यह time दे रहा हूँ, किसी को लिखने का मनना है क्योंकि मैं journal ले किसी को इसमें doubt होगा हो सकता है तो यह वाला एक ठीक है, तो यह हमारा exercise 5.1 हमारा खतम करता है दोखो, मैं एंसियाटी के तरीके से कराऊँगा हाँ, मैं मेरा कराने का तरीका क्योंकि तुम देखोगे जो मैं पहले थोरी खतम करवा देता हूँ एक बार और उसके बाद फिर हम लोग ठीक है, सम्स में करेंगे, केवल सम्सॉल करेंगे तब हमारे पास थोरीक और नहीं आगा तो पहला थोरी हमारा क्या था? कॉंजुकेट का, सेकेंड थोरी में जाता हूँ अच्छा, इसी में मुझे बताना है कर यह एक बार, जैसे यही वाला लेता हूँ तुम लोग का, एक्स प्लस आई वाई, हाँ दो रियल नंबर सेम कब होता है पहले दू-तिन चीज देखो तो यह तो लिख लिया रूट आबर अबर अबी को तुम रूट ए इंटू रूट भी हर समय नहीं लिख सकते हो यह तभी लिख सकते हो मतलब तुम बोले कि नहीं सर, हम लोग ने परा था, यह होता है परा था, कब परा था, क्लास टेंट में ठीक है, क्लास टेंट में टेंट में तुम लोग रूट आवर डिफाइन के लिख समय पॉजिटिव नंबर ले जाए तो वो तो मैं भी कहा रहा हूँ कि 16 in to 25 is equal to root our, 16 in to root our 25 होगा, वो तो मैं भी कहा रहा हूँ नेगिटिव नंबर में कहा परा था, नेगिटिव नंबर में तो पढ़ा ही नहीं था, तो इसलिए मत वस्तों कि सर, हमने परा था यह true होता है ठीक है अगर एक को positive होना पड़ेगा मतलब root of minus 2 into root of 3 को root of minus 4 into root of 25 को no doubt मैं root of minus 4 into 25 लिख सकता हूँ तो कि इसमें एक positive number है इसलिए यह root of minus 100 होगा तो 10 बाहर आजाएगा root of minus i जो 10 i देगा यहाँ पे भी root of minus 4 जो होगा वो क्या देता है twice i देता है into 5 10 i देगा तुम लोग किताबों में देखोगे कि कहां गलत है 1 is equal to root of 1 is equal to root of minus 1 into minus 1 is equal to root of minus 1 into root of minus 1 is equal to i into i is equal to i square is equal to minus 1 1 is equal to minus 1 कहां गलत हुआ तुम भी बोलो कि सर क्यों बोर करते हो ठीक है यह दोनों negative है यह negative होने के कारें यह वाला formula false है समझ में आया इसे लिखने का time नहीं दूंगा रहे लिखना तो यह लिख लो हाँ बोल लाइन नमबर 18 में आपने माइनस हंड्रेड रूट अवर को 100 इंटू माइनस 1 लिखा हां मतलब मैंने इसको हां हां मैंने इसको हंड्रेड इंटू माइनस 1 लिखा हंड्रेड को बाहर लेके आ गया 10 और यह रूट आवर माइनस 1 लिखा यह कर सकता हो ना रियल बार तो बहार निकल सेटा है, सर्व वो माइनस आई है या फिर वन यह माइनस ओने, यह माइनस ओने, सुर्णी मेरी गलती है रहे हो, वो आई है फिर उसके बाद, सॉर्णी, वो गलती था पर, ठाप अधर था, चल्ड़ों आगे चल रहा हूँ, और एक चीज़ बताना है, दो कॉंप्लेक्स नंबर अगर सेम होता है, तो यह तभी पॉसिबल अगर रियल पार्ट, रियल पार्ट के एक उल हो, इमेजनरी पार्ट, इमेजनरी के, मतलब अगर मैं तुम्हें कभी बोलूं कि 2 प्लस 3i is equal to x प्लस i y, त अब तो यह पॉसिबल्टी है, x2 के साथ होगा, मतलब रियल रियल के साथ होगा, और इमेजनरी, इमेजनरी के साथ होगा, ठीक है, किसे को लिखना है तो लिख लो, और तुम बोलो कि सब पता ही था, सब कॉंसे माइन भी हमारा यही कह रहा था, कि रियल रियल पार्ट के इक को लोगा, इमेजनरी के पाट के एक को लोगा, यह काफी लंबा सम होगा, वो तुम लोग खुद करके देख लोगा, तो ऐसे सम में क्या करोगे, कि तुम रियल और इमेजनरी पार्ट को कंपेर करके एंसर निकालोगे, तो सर कैसे कंपेर करेंगे, तो इसमें क्या करोगे, इसमें मुझे एक LCM ले लो, उसके बाद उसे तो इमेजनरी पार्ट दोनों साइड में आ जागा तुम्हारे पास, जैसे कदी देता हूना एक बाद, अननसेसरी, थोरे दर के लिए क्यों बदनाम हो, तो वन प्लस ट्वाइसाई से मुल्टिप्लाइ करूँगा, तो वन माइनस ट्वाइसाई तो बूलोगे, सर आपने LC जैसे हम नहीं लिए, ठीक है, इसे भी बस छोड़ दो, इसे मैं एक काम करता हूँ, पहले थोरी खतम करता हूँ, फिर इस टाइप के समय आता हूँ, ठीक है, आज ऐसे भी जादा टाइम मेरे पास है नहीं, तकि तुम NCRT के जादे एक्सरसाईज को कर पाऊ, चलो, आगे जलते हैं, अब आते हैं, मॉडुलस में, क्योंकि सीखा बहुत कम चीजे सीखा है, मॉडुलस, और कॉंप्लेक्स नंबर, जब तुम्हें एक कॉंप्लेक्स नंबर दिया रहता है, जट का वेलू A प्लस IB, तो मॉड जज जो होता है, वो डिटर्माइन करता है, रूट आव मगर उसी चीज़ को, अब अगर लिखोगे इस से तो सही है रहे, सेम ही हो जाता है, माइनस 3 का होल स्कार प्लस 0 स्कार इस इकल तू 9 इस इकल तू 3, मतलब information सेम ही है, मॉड जज इस इकल तू, मगर वहाँ पे मॉड से जैसे तुम निकाल लेते थे, X इकल तू, यहां से न हमने देखा था कि अगर हम जैट को जैट बार से मल्टिप्लाइ करेंगे तो हमें बड़ा सुंदर स्कीज मिला था, A प्लस IB को A मैनस IB के साथ अगर मल्टिप्लाइ करता हूँ, तब मुझे इसने दिया था A स्कार प्लस B स्कार, तुम बोलोगे सर मेरा भी दिल खुस हो गय हाँ, यह मौझ जैट का होल स्कार है, तो यह बड़ा एक स्टेंडर्ड रिजल्ट है, कि मौझ जैट का होल स्कार, मौझ जैट नहीं, मौझ जैट का होल स्कार जो है, वो जैट इन्टू जैट बार होता है, यह मौझ लस है, ठीक है, तो अगर मैं तुम से पूछता हूँ क define mod z if z is equal to 3 plus twice i divided by 4 minus 3i. तो तुम बोलो कि सर एक काम कीज़े पहले से a plus i b में change कर दीज़े तो ठीक है कर लो 4 minus 3i एक सुन्दर से एक सम लेता हूँ, हाँ उससे मुझे क्या फाइदा होगा, छोटा सा सम लेने से मेरे लिए बैटर होगा 1 plus 2i by 2 plus i लेता हूँ, उससे क्या होगा, मेरा calculation easy हो जाएगा, तुम्हें जो मुझे सिखाने का मन है, वो मैं ज्यादा अच्छे से बता पहूँगा, 2 minus i तब z का value नीचे क्या हो गया, 224 plus 1, उपर क्या हो गया, 1 plus twice i multiplied by 2 minus i मतलब z का value मेरे पास क्या है, 2 plus 2, 4 plus twice i divided by 5, तो मतलब 4 by 5 plus 3 by 5 i, तो अगर z मेरे पास 4 by 5 plus 3 by 5 i आया, तो मॉझे कितना हो गया, root over of 4 by 5 का whole square plus 3 by 5 का whole square, मतलब root over of नीचे भी 25 और उपर तुम्हार पास आ गया, 4 square plus 3 square तो hence 1, ठीक है, बर मैंने लंबा में ठट लिया है, मैं तुम्हें और एक चीज दिखाना चाहता हूँ, अगर मैं साई भाई लेकर प्रूफ कर सकते हो, ठीक है, NCRT ने प्रूफ किया हो है, उल्टा के देख सकते हो, अगर मैं यहां पे डिरेक्ली करना चाहता हूँ, अगर मैं एक काम करता, अगर मैं मॉडलोस को ऐसा ले लेता, तो दोनों में अगर मैं मॉडलोस लेता, तब क्या होता ब लोगों ने ये result प्रूफ किया, कि अगर हमें कभी भी mod of z1 by z2 पूछा जाए, तो हम इसे अलग-अलग लिख सकते है, mod z1 by mod z2, ठीक है, नमबर 2, उसी तरीके से अगर कभी multiplication में z mod पूछा जाए, तो तुम अलग-अलग कर सकते हो, mod z1 into mod z2, नमबर 3, अगर तुम z bar का mod लोगे या z का mod लोगे तो चीट सेम है, नहीं मानते हो, z a plus ib है, तो mod z कितना है, root over of a square plus b square, z a minus ib है, तो mod z कितना है, root over of a square plus minus b का whole square, मगर ultimately तो a square plus b square ही होगा, तो ये तीन एक important result है, नहीं, plus में सेम नहीं होता है, in general, mod of z1 plus z2 is not equal to mod z1 plus mod z2, तो हम next class में रेखेंगे, ट्रेंकल इनुकल्टी के संब्स में, कि ये एक्स्वी में less than equal to होता है, ठीक है, तो लिखना है तो अभी लिख लो, मेरा कहना है कि ये वाले संब्स में ये लिखने का ज़रूत नहीं है, ये लिखने का ज़रूत नहीं है, क्योंकि ये गलत method है, हम लोग directly mod z1 अलग-अलग से निकाल सकते हैं, कैसे को लिखना है तो लिख लो, सुरूब आती है, माल से करता है, मॉडले साथ कॉम्लेक्स नहीं है, कुछ पूछना है तो पूछो, अभी तक मैंने कुछ नहीं बता है, बस इतना बता है, कि रियल पार्ट का स्क्वाइर कर दो, प्लस इमेजनरी पार्ट का स्क्वाइर कर दो, हाट में अंसर आ जाता है, ये लंबा method मैं तुम लोग को प्रूफ करके दिखा रहा था, प्लस में ये काम नहीं कर सकते हो, प्लस में दोनों से हर समय नहीं होता है, कभी-कभी हो भी जाता है, अगर हर समय नहीं होता है, कर दो, झाल झाल नीचे चरूना? नाज़ बोल दिया करना मोजे, मजे लागता ऑफुरा पेश्द दिया लिखने केलेगे, मजे, कुछ्छ लिखना चानने से से, बोल तो. तद थोड़ा नीचे लेयांगे? नाज़ ये वाला छी ये? या ये? यह चैया है आगे वाला चीछ चैया है? जो लिख्वा कि अन्हों अलोगामने एंडे में लूकाब कि पुज भार बाती अशेक मुझाब एंड़ गई करेंगा जैका वे तो ये सब आपने करेंगा ये वे तुमको लृघ ह वूगाब लुटाया वर गे अजिया वी है तो यहां पर तुम अलग लग नहीं कर सकते हो देखो अब हमारे बस इतना कुछ मैंने तुम लोग को सिखा दिया कि अब मैं एक geometry of the complex number थोड़ा सा डवलप कर सकता हूं तो आगे चलता हूं हम लोग ने देखा कि नॉर्मली जब तुम कंपेर करते हो तो रियल पार्ट रियल पार्ट के साथ रहता है इमेजनरी पार्ट इमेजनरी पार्ट के साथ होता है तो हम लोग complex plane में अब एक काम करेंगे ठीक है Ergan plane भी से कहा जाता है हमने देखा कि जब मैंने Z तुम्हें दिया तो उसे मैं अगर X प्लस आइवा या A प्लस आइवी लिखा हूं तो यहां पे भी वही लिखता हूं तब हमने देखा कि इससे अगर मैं real axis ले लूँ और इससे अगर मैं imaginary axis ले लूँ तो मेरा यह जो point P of Z है मतलब A प्लस आइवी इससे A, B भी लिख सकता हूं A, B जब लिख रहा हूं तो मैं 2D में हूं मतलब two dimensional geometry में हूं जब Z लिखूंगा तो मैं कहूंगा कि मैं argon plane में हूं बात बराबर है ठीक है दोनों exactly same ही चीज़ फालो करता है बस एक में x-axis y-axis कहा जाता है और एक में real axis और imaginary axis कहा जाता है तो अगर यह Z लेते हो A, B तो तुम जानते हो कि तब तुम्हारे पास यह वाला length जो है A है और यह length B है और O-P का length क्या होगा ता बोलोगे O-P क्या होगा? तो क्या है अभी तुम्हें कुछ पराद हाँ? मौद जट मौद जट का geometrical मीनिंग क्या है? distance of point P from origin तो तुम बोलो कि सर उस मौदलस का भी तो यही definition दा था या नहीं? जो हम लोग ने real number में जब minus 3 को mod 3 लिखते थे तो यह देता था, यह distance देता था बस अंतर क्या है? real number line के उपर काम करता है complex number plane के उपर काम करता है 2D में आ जाता है real number one dimensional object था यह two dimensional object है तो hence हमें बड़ा सुन्दर चीज मिला तो इसलिए normally मैं इसे R से denote करूँगा इसे मैं R से denote करता हूँ क्योंकि यह radial distance भी कहा जाता है किसी भी point का radial distance origin से जो होता है direct distance जो है R अगर मैं यह theta निकाल लूँ तो मेरा काम हो जागर यह बरा सुन्दर दरीके से क्योंकि अगर मैं यह theta निकाल लूँ तो मैं इस A को कुछ लिख सकता हूँ R cos theta नहीं क्या क्या क्योंकि मैं जानता हूँ तब A by R cos theta था और इस B को कुछ लिख सकता हूँ क्या R sin theta तो अगर मैं यह theta निकाल लूँ अगर मुझे मालूम चल जाए कि एंगल P O इसे capital X लेता हूँ अगर P O X theta है और O P का distance R है मतलब यह अगर mod Z है और यह हरसे में positive X axis से बनाएगा तब मैं Z जिसको A plus IB लिख रहा था उसके बदले अब क्या लिख सकता हूँ A के बदले R cos theta B के बदले R sin theta लिख सकता हूँ यह R cos theta plus I into R sin theta हो जाएगा मतलब Z में अगर मैं R common ले लूँ तो इसे cos theta plus I sin theta जब इस form में लिखते हैं तो इसका एक नाम है इसे polar form of complex number कहते है polar form तो तुम्हें समझ में यह आई रहा होगा क्यों कहते हैं क्योंकि हम लोग ने यह चीज trigonometry में भी किया था R का value क्या था यह समय याद रखना R जो है वो root our a square plus b square है किसी को लिखना है तो लिख लो फिर से कहरा हूँ अभी बहुत डाउट होगा कुछ सम्स करा हूँगा तो ज्यादा क्या रहा होगा हाना कि डाउट पूछ सकते हो यह नहीं कहरा हूँ कि डाउट मन पूछा हो मुझ से मैंने कुछ नहीं कहा मैंने कहा कि अगर मैं तुमसे बोलो ठीक है चलो तो यह यहां पर इसे छोड़ा भी मैं अगर तुमसे बोलता हूँ कि पी 3,2 लिखो तो पी 3,2 class 10 में कैसे लिखते थे बोलो लिखते थे हैं नहीं यह clear है अब मेरा कहना है कि जब मैं 3 plus twice i है इसे मैं x plus i y ले लूँगा मतलब सेम चीज़ को अब मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं P3,2 को ऐसा भी अब लिख सकता हूँ 3 plus 2i मगर जब मैं इसे 3 plus 2i जैसा लिखूँगा तब मैं इसे x-axis नहीं बोलके इसे real axis कहूँगा क्योंकि इसमें real number आता है देखो 3 real part है और इसे imagery axis कहूँगा आया समझ में दोनों सेम है जब तुम 3,2 लिखते थे जब तुम 3,2 लिखते थे तब तुम इसको x-axis कहते थे इसको y-axis कहते थे जैसे अगर यह दोनों point मेरे लिए exactly same चीज है कि अगर मैं minus 5,6 लिखूँगा तो ठीक है x minus 5,6 है तो यह point होगा p minus 5,6 और मैं तुम से काट किया है? बोलो x का value किया है? minus 5, minus 5, y का value किया है? 6,6 अगर तुम अगर रिप्रेजंट करोगे तभी यह वही point होगा, अब आया समझ में हाँ sir ठीक है? तुम बोलो के साथ जरूरत किया है? जमाग एक साथ वो तो अभी मैं नहीं बता पाऊंगा क्योंकि उसका जरूरत अभी कैसे बताऊंगा, जब sums कराऊंगा तभी बता पाऊंगा तो अभी मैं जरूरत नहीं बता पाऊंगा, अभी मैं तुम्हें यह बता रहा हूं कि कैसे two-dimensional plane को कैसे two-dimensional plane को हम complex plane में change कर रहे हैं हम कहा रहे हैं कि अगर z हमारे पास हम कहा रहे हैं कि z अगर हमारे पास x प्लस i y है तो x दो है, this is nothing but this is z अगर x प्लस i y दिया है तो अगर मैं इसको real x लूँ और इसको imagery x लूँ और इस point को अगर मैं p ले लेता हूं x, y तो मेरे लिए यह x का का काम करेगा, यह y का का काम करेगा और यह r ले लेता हूं, तब r क्या होगा? अरे, r क्या होगा, r root over x square plus y square होगा अब मैंने तुम्हें बोला, क्या तुम्हें root over x square plus y square का कोई नाम मैंने अभी दिया था तुम लोग को? कुछ बुरा था? नाम अब बोलोगे, तो ठीक है तो इसका मतलब है हम इसको mod z लिख सकते है x को r cos theta लिख सकता हूँ और y को r sin theta लिख सकता हूँ तो hence common क्या गया r cos theta plus i sin theta है इसे polar form कहते है इसे polar form कहते है theta को theta का एक नाम है ठीक है तो उपर वाले ही लिखो क्योंकि यहां पे सब कुछ दिया है इस theta का भी एक नाम है theta को argument of z कहा जाता है जो theta तुम्हें मिला यह argument of z है यह नाम है उसका sir क्या use है अभी कैसे बताऊ पहले सीखो इस चीज को फिर use भी बताऊँगा theta हर समय 0 से 2 pi तक लाई कर सकता है क्यों पुरा घूम के जा सकता है सकरके तो theta 2 pi में sir आपने equal to क्यों नहीं दिया दोनों इक ही लाईन था आप किसी को लिखना है तो लिख लो फिर कुछ सम्स कराऊंगा time तो है नहीं सम्स कराने का यह लिखना है तो लिख लो next class मेरे ठाल में फिर से करवाता हूँ यह अलाग चीज हा आज नहीं हो पाया यह दो तीन सम्स करवा ही देता हूँ जब बनना continuity ब्रेक हो जाएगा लिखना है तो लिख लो जड़ा है स्पीड में दो तीन सम्स करवा देता हूँ तो इक्वेल टुट्वाइस पाई क्यों नहीं हुआ क्योंकि जीरो आट ट्वाइस पाई सेम एंगल है अंभिग्यूट्य नहीं आएगा क्या तू पाई कौन सा एक्स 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 था जीरो भी एक्स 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 था आया समझ में हाँ सर्थ पाई आगे चलू तो फाइन मॉड्यूलस आर्गुमेंट और पोलर फार्म तीनों चीज करना है हां पोलर फार्म जेट का वैल्यू टू प्लस ट्वाइस आई है तो मुझे बोलो एक्स का वैल्यू यहां पर क्या है तो यह कौन सा पाइंट होगा यह पाइंट होगा तो अगर यह टू कामा टू यह जिरो कामा जिरो तो यह एंगल कितना होगा तो आर्गुमेंन कैसे निकलेगा तो यहां पर तो आर्गुमेंन कैसे निकलेगा caption है तो यहां पर तो आर्गुमेंन देखके ही हमें पता चली क्या होगा argument of z होगा pi by 4 जो theta होगा r क्या होगा root over x square plus y square जो 2 root 2 होगा और polar form क्या होगा ये तीन चीज़ी निकालना था polar form होगा z is equal to r times of cos theta plus i sin theta तो this implies r का मतलब 2 root 2 और ये हो जागा cos pi by 4 plus i sin pi by 4 लिख लोगे क्या एक बार थोड़ा सा लंबा खीचूंगा रहे हाँ ठीक हो सकता है और पांज़स्मेंट class loo में अब थोड़ा समझ में आया होगा कि हाँ ठीक है कि क्या हो रहा है मगर ये अभी समझ में नहीं होगा कि सर ये चीज़ आप क्यों कर रहे हो क्या use है इसका उपर वाले में ऐसा क्या खराबी था वो तुम्हें बोर्ड लेवल में नहीं दिखेगा वो तुम्हें एंट्रेंसिवल में दिखेगा बोर्ड लेवल में हलाकि मैं थोड़ा सा अप्लिकेशन करवा सकता हूँ से 10X के class में कि दिखान प्लेंज जरूरी है बढ़ना तुम्हें अंदर वो curiosity रहेगा NCRT ने भी नहीं बताएगी क्यों क्यों जेमेट्रिकल को हमने प्रफर किया आगे चल रहाएगा आगे चल रहाएगा आगे चल रहाएगा अब मैं सेकेंड वाले में जा रहा हूँ सब कॉर्ण का एक एक बता देता हूँ z is equal to minus 1 plus root 3i चल तो x क्या है y क्या है कौन सा कॉर्ण x नेगिटिव, y पॉजिटिव second cordon तो second cordon में जब तुम लोगे तो ये तुम्हारा मिला ये p तुम्हारा हो गया minus 1, root 3 मतलब ये root 3 और ये minus 1 तो ये angle कितना? ये 60 degree 60 degree मतलब pi by 3 मगर मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे ये चाहिए positive x-axis से चाहिए तो ये कितना हो गया? 2 pi by 3 तो अब चलो, सुरू करो modulus z कितना हुआ? root of x square plus y square जो 2 है, जिसे r कहते है argument of z क्या हुआ? theta is equal to 2 pi by 3 तीसरा तो polar form क्या था? polar form था z is equal to r times of cos theta plus i sin theta put up कर दो r का value 2 cos 2 pi by 3 plus i sin 2 pi by 3 किसी को लिखना है तो लिख लो, फिर आगे चलेंगे क्या यूज है? उसमें confuse मत तो हाँ, ये एक form हो सकता है या नहीं अगर तो वेल्यू लालो के तो तो में भई ही मिलेगा cos 2 pi by 3 कितना था? minus 1 by 2, i into क्या root 3 by 2, तो cancel हो कि तुम्हें क्या मिला 1, सेम चीज मिल रहा है, देखो तो अब मैं बस कह रहा हूँ क्या ये possible नहीं है? हाँ, तुम बोलो कि हाँ सर, possible है ये चीज़ लिखना है क्या ये थांजि़ क्यार ये धुटिखवा क्यार क्या ये टूर्ट क्यार ये जुटिए प्रॉब प्रॉब ये रहां आगे चलू मगर एक NCRT क्या कहता है कि प्रिंस्पल आर्गुमेंट जो है आत distribution प्रिंस्पल आर्गुमेंट जो है वो लेकर लेकर पा सलनन्हुक्त पी तक है मांनस पा से पा स्थे living है यह नहीं कि 0 से तींचा अंहीं तर आर्गुमेंट लेताонец पा से पा स्थे पा ृस्थे के जब मांनस पा से और इस ट्राइप से घुमोंगे तो πाई मिलेगा. तो माइनस पाई से लेके पाई तक, ठीक है, कैसे चीजे आर्गुमेंट निकाला जाएगा, अब मैं वो बता रहा हूँ. बार-बार मैं यह डाइग्राम नहीं बताऊँगा, अब मैं तुम लोग को एक golden algorithm दे रहा हूँ, जिससे चीजे निकल जाता है. Suppose Z का value तुम्हारे पास A प्लस IB है, ध्यान से देखो, सबसे पहले, find quadrant. Quadrant find करो. Find quadrant, तो find कर लोगे, second, find 10 alpha is equal to mod A by B. यह argument नहीं है रहे, alpha हर समय first quadrant में लाइक करेगा, कोई चीज़ नहीं है, last class में हमने किया था. अब quadrant के अनुसार तुम argument Z निकाल लो. अगर मैं argument of Z को ठीटा लेता हूँ, तो देखो क्या? First quadrant में ठीटा और alpha सेम है, second quadrant में ठीटा क्या होगा, कोई बोलेगा? Last class? क्या था? Last class बताया था ना, एक टाइक आप से, पाइ से छोटा है, तो क्या? पाइ मैंने प्लस alpha लिखाया था, मगर क्योंकि argument माइनस पाइ से पाइ के बीच में है, तो यहां पर थोड़ा सा चेंज हो जाता है. यह माइनस पाइ से पाइ के बीच में लाइक करेगा ना, रे. और fourth quadrant में theta minus alpha हो जाता है, यह तो समझ मैंना क्यों minus alpha है, क्योंकि अगर तुम यहां इस unit में ऐसे आ रहे हो, तो यह तुम्हें alpha होगा, तो ऐसे आ होगे तो यह कितना है का तब? B का value निकालो, sorry, is equal to x plus i, y लो, sorry, यह जो भी, i, y जो भी लेना है, a, b, x का value minus 1 आया, y का value minus 1, कौन सा quadrant, इस पीड में बोलोगे तो छोड़तू होगा, third quadrant, second step में क्या करोगे, 10 alpha का value निकालो क्या, mod of y by x, 1, तो 10 alpha 1 first quadrant में कब होगा, alpha का value क्या है, बोलो, अगर तुम third quadrant में हो तो argument of z क्या होगा तब, minus pi, plus alpha, minus pi, plus pi by 4, तो कितना, minus 3 pi by 4, तो अब तुम्हें सब कुछ आ गया, तुम्हें argument of z आ गया, कितना, minus 3 pi by 4, r आ गया, root over 2, तो polar form क्या होगा, r, cos theta plus i sin theta, किसी को लिखना है तो यह लिख लो, आज यहीं पर छोड़ रहा हूँ, doubts बहुत होगा next class में, क्योंकि मेरा class है actually में, हाँ, तो इसलिए, तुम्हारा हो सकता है class अभी नहीं हो, मेरा class है, इसलिए मुझे, थोरा सा, तोरा से नही class है, दो class के पीच में बना, मैंने आज PSD class बोला था, मगर तुम लोग को आज सुभा एक assignment बिला आओगा, मैं उस assignment की पीछे था कि पहले वो assignment में बना दू, तो आज पूरा सुभा से बैटके वो assignment बना रहा था, तो इसलिए अज PSD class नहीं हो, next PSD class बोल दूंगा, कब दू तो आप थोड़ा नीचे जूम कर सकते हैं, नीचे लो, यह लो, उपर वाला चीज लिखना परेगा ना, यह principal argument, पहले यह लिख लो, यह लिखना होगा ना, यह important है, बाकी लोगों को लिखने ने दो, मैं उपर जा रहा हूं, दो पनेट के लिख जातू, तब तक मैं यह भ अच्छा फिल नहीं हो रहा है, थोड़ा सा, मतलब, मुझे यह ग्राफ वाला बताने का मन हो रहा है, जब वेट करोगे क्या रहे, मतलब, अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब, असली चीज तुम लोगों को बताया नहीं है, पॉइंट क्या था बोलो, पी क्या था, माइनस थोड़ा सलीने का जोरत नहीं है, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, क्यों हुआ वो, मैं यह बताना चाहता हूँ, यह एंगल कितना होगा, तो यह एंगल कितना होगा तब, यह एंगल, यह पूरा कितना था, यह पूरा माइनस पाइ था, तो तुम माइनस पाइ से पाइ यह फॉर्क यूगा तो तुम लिखे लिखे लगे है तो ये वाला कितना होगा ये वाले उस भड़ा ब कि और वां गुंखने हो नें तो हैंस्य लिए है यह वाले में तो मुझे बताने का जोरेत नहिंते निए 살 जानती है अगर यह alpha होगा तो यह कितना होगा बोलो तो यह वाला मेरे लिए important था हाँ तो क्यों हो रहा है लिखना है तो इसको से चलो तो complex number next class में complex number ही चलेगा हाँ करेंगे अधी में तुम्हें बहुत सम्स मिलेगा तुम गलोगे सार आपने कुछ करवा है नहीं है हाँ बस थीरी मैंने पहले करवाया है आलमस्स थीरी खतम है तो ncrt का तो थीरी खतम ही है तो उसके बाद बस अब हम लोग क्या करेंगे कुछ सम्स को करेंगे next class में कॉम्प्लेक्स के बाद मैं कॉडिटिक एंटरिस देविल में जाओंगा किसी के स्कूल का कोई एक्जाम आ रहा है नहीं ठीक है आने से बोल दोगे हाँ कोई चेप्टर अगर मैंने नहीं पढ़ा होगा तो तुम लोग आ सकते हो और कॉर्सन बैंक में थोड़े ठीकल समयरे मैं पहले ही कह रहा हु हाँ और सर्जारत किया है यह एक्जाम दे दो यह जो एक्जाम मैंने भी दिया हुआ है एकभार बैठ के जही मेंश पैटन का एक एक्जाम अपलोट किया है मैंने एक बार बैठ के काई, दे दो समझ में आज आजागा अगस्या जवरत किया, ठीक है, तो इसलिए, तो धीरे धीरे तुम्हें अपने अपने लेवल को उठाना है, और मैं वह ही कोशिस करूँगा कि यहाँ, धीरे धीरे मैं वह काम कर पाऊं तुम लोग के साथ, सालो आज के यहीप चोड़ता हूं, अधीरे गॉर्ट नेक्स्क्रास मेल हों अभल, आज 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 आपने पीस्टी का असेंटमेंट यह नाइन ना याज नइ परारा था, यह परारा था फीस्टी का संविक्ट